हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Study With Ram में। तो आज हम कक्षा बारह वालों के लिए लेके आए हैं बायोलॉजी का अगला चैप्टर, जिसका नाम है यौवनावस्था, नशीले पदार्थ एवं alcohal का अति प्रयोग। कि नशीले पदार्थों का प्रयोग करने से क्या-क्या हानि हो सकता है, तो इसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यौवनावस्था मानव की वह आयु है जिसके दौरान मानव का शरीर समाज में सहभागिता हेतु पूर्ण रूप से परिपक्व हो जाता है। वह आक्रामक और आकर्षक दिखाने के लिए नशीले पदार्थों के प्रयोग हेतु प्रेरित होता है। पहली बार इसका प्रयोग जिज्ञासापूर्वक हो सकता है, परंतु बार-बार प्रयोग से इसके प्रति लगाव उत्पन्न हो जाता है। देखते हैं व्यसन क्या है। व्यसन शरीर की वह स्थिति है जिसमें शरीर का सामान्य कार्य के लिए किसी पदार्थ का सहारा लेना आवश्यक हो जाता है तथा वह उसके प्रति मनोवैज्ञानिक रूप से निर्भर हो जाता है। अब निर्भरता क्या है? निर्भरता शरीर की ऐसी वृत्ति है जो उस नशीले पदार्थ और alcohal की नियमित मात्रा अचानक बंद कर देने पर अप्रिय लक्षण प्रकट होता है, जैसे चिंता और बेचैनी होना, तेज पसीना आना, अनिद्रा और मांसपेशियों में अनियमित खिंचाव होना, गला सूखना। आगे बढ़ते हैं, नशीले पदार्थों का कुप्रयोग। तो नशीले पदार्थों का कुप्रयोग नवयुवकों में बढ़ रहा है। अधिकांश नशीले पदार्थ पुष्पीय पादपों से प्राप्त होते हैं और कुछ कवक से भी, जैसे ओपियोइड्स, कैनाबिनॉइड, कोका एल्केलाइड। तो देखते हैं अब एक एक करके ओपियोइड्स क्या होते हैं। ओपियोइड्स ये नशीले पदार्थ अवसादक होते हैं जो हमारे शरीर की क्रियाओं को धीमा करते हैं। प्राप्ति स्रोत ये कहाँ से मिलते हैं ओपियोइड्स? तो ये अफीम पादप के लेटेक्स से प्राप्त होते हैं। इसे मार्फिन के एसिटिलीकरण से प्राप्त किया जाता है। यह गंधहीन तीक्ष्ण रवेदार यौगिक पाउडर है। इसे स्मैक या हीरोइन के नाम से जाना जाता है। यह नाक द्वारा अंदर लिया जाता है। प्रभाव, तो देखते हैं इसका क्या प्रभाव पड़ता है शरीर पे। तो इसका उपयोग शल्य क्रिया में निश्चेतक, दर्द निवारक के रूप में होता है। यह हमारे पाचन तंत्र व केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में उपस्थित ओपियोइड्स ग्राहियों से जुड़कर इनकी क्रियाशीलता को कम करता है। कैनाबिनॉइड, कैनाबिनॉइड क्या होता है देखते हैं। यह नशीला पदार्थ है जो हमारे मस्तिष्क में उपस्थित कैनाबिनॉइड ग्राहियों द्वारा ग्रहण किए जाते हैं। प्राप्ति स्रोत देखते हैं, प्राप्ति कहाँ से होता है इनका। तो यह कैनाबिस सैटाइवा पादप के पुष्पक्रम, शीर्ष व पत्ती के रेजिन से प्राप्त किए जाते हैं। इनका उपयोग मैरिजुआना, हशीश, चरस, गांजा बनाने में होता है। इन्हें धूम्रपान या मुंह द्वारा चबाकर अंदर लिया जाता है। प्रभाव क्या होता है? यह रुधिर परिसंचरण तंत्र को प्रभावित करता है। कौन? कैनाबिनॉइड्स।
आगे बढ़ते हैं, कोका एल्केलाइड क्या होता है देखते हैं। कोका एल्केलाइड या कोकीन, तो यह एक उद्दीपक है जो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को उद्दीपित कर कार्य क्षमता में वृद्धि करता है। इसे सांस के साथ अंदर खींचा जाता है। प्राप्ति स्रोत देखते हैं। इसे अफ्रीकी पादप एरिथ्रोजाइलन कोका से प्राप्त किया जाता है। प्रभाव क्या होता है? यह विभ्रम पैदा करता है। आगे बढ़ते हैं, धतूरा व बेलाडोना, तो देखते हैं ये धतूरा स्ट्रामोनियम और एट्रोपा बेलाडोना नामक पादपों से प्राप्त होता है। प्राप्ति स्रोत धतूरे के बीज और एट्रोपा बेलाडोना का संपूर्ण वायवीय पादप भाग नशीले पदार्थ के रूप में प्रयोग किया जाता है। प्रभाव, यह विभ्रम पैदा करते हैं, अधिक सेवन से मृत्यु भी हो सकती है। आगे बढ़ते हैं, लाइसर्जिक अम्ल डाई एथिल एमाइड, तो देखते हैं इसे अनिद्रा के रोगी को दवा के रूप में दिया जाता है। प्राप्ति स्रोत, इसे एर्गोट कवक क्लेविसेप्स परप्यूरिया के फ्रूटिंग बॉडी के रस से बनाया जाता है। प्रभाव क्या होता है लाइसर्जिक अम्ल का? तो अधिक प्रयोग से केंद्रीय तंत्रिका तंत्र शिथिल हो जाता है, जिससे शरीर का सामंजस्य बिगड़ जाता है। आगे बढ़ते हैं, तंबाकू देखते हैं क्या होता है। तो सामान्यतः लोग तंबाकू का उपयोग सिगरेट, बीड़ी, गुटखा, पान आदि के माध्यम से चबाकर करते हैं। तंबाकू का सर्वप्रथम प्रयोग अमेरिका में रेड इंडियन द्वारा किया गया। इकतीस मई को विश्व तंबाकू विरोध दिवस मनाया जाता है। प्राप्ति स्रोत तंबाकू को देखते हैं कहाँ से प्राप्त करते हैं। यह निकोटियाना टोबैकम नामक पादप की पत्तियाँ होती हैं, जिसे विषैला, जिसमें विषैला निकोटीन पाया जाता है। प्रभाव क्या होता है तंबाकू का? उत्तेजना, रुधिर चाप, श्वसन दर एवं हृदय स्पंदन दर बढ़ जाती है। यह गला व फेफड़े को प्रभावित करता है। पाचन शक्ति क्षीण होती है। गर्भवती स्त्रियों में बच्चे का विकास एवं वृद्धि दर प्रभावित होता है। अब देखते हैं अल्कोहल एवं शराब क्या होते हैं। तो यह किण्वन क्रिया द्वारा बना पेय पदार्थ है जो वसा जो नशा उत्पन्न करता है। यह छोटी आंत में अवशोषित होता है। बियर में तीस परसेंट अल्कोहल होता है, विस्की में पैंतालीस परसेंट, रम में तिरपन परसेंट, ब्रांडी में पचपन परसेंट। आगे बढ़ते हैं, अब अल्कोहल के दुष्प्रभाव देखते हैं क्या क्या प्रभाव पड़ते हैं। तो मस्तिष्क की क्रिया विलंबित होती है, मांसपेशियों का संतुलन बिगड़ जाता है, वृक्क, हृदय, आमाशय, फेफड़ा तथा रुधिर वाहिनी पर दुष्प्रभाव पड़ता है। अब देखते हैं नशीले पदार्थ एवं अल्कोहल लेने के क्या क्या कारण हो सकते हैं। तो पहला कारण है सामाजिक दबाव, स्वाद का पसंद आना, स्वतंत्रता का अनुभव, उत्तेजना की इच्छा, कड़ा शारीरिक परिश्रम के कारण। अगला जीवन की वास्तविकता जैसे निराशा व असफलता से बचने के लिए।
आगे बढ़ते हैं, नशीले पदार्थ एवं एल्कोहल के प्रभाव। तो देखते हैं तत्कालिक प्रभाव क्या पड़ते हैं और दूरगामी प्रभाव क्या पड़ते हैं। तो तत्कालिक प्रभाव पहला, नशा के लिए चोरी करना, घर का सामान बेचना, हिंसा, बर्बरता, अनपेक्षित व्यवहार करना, ये सब तत्कालिक प्रभाव हैं। लेकिन दूरगामी प्रभाव क्या हो सकते हैं? तंत्रिका तंत्र का नुकसान होना, गर्भावस्था में बच्चे बच्चे पर कुप्रभाव पड़ना, पुरुषों में शुक्राणु का कम बनना, वृक्कों का सही काम न करना, शरीर की वृद्धि का रुकना, मानसिक शारीरिक दृढ़ता में कमी आना, ये सब दूरगामी परिणाम हैं, प्रभाव हैं इन सभी के, एल्कोहल के। अब देखते हैं नशीले पदार्थ एवं एल्कोहल के रोकथाम एवं नियंत्रण। तो कैसे इसका रोकथाम किया जा सकता है? तो स्वस्थ लालन पालन, अनावश्यक दबाव एवं शिक्षा और परामर्श, व्यावसायिक और चिकित्सक सहायता लेना, इन सभी के द्वारा आप नशीले पदार्थ के सेवन से बच सकते हैं। तो यहीं पे हमारे चैप्टर समाप्त होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।